अब आप समझेंगे भारी जल के रासायनिक गुण। देखिए, सामान्यतः भारी जल के रासायनिक गुण साधारण जल के समान ही होते हैं, परंतु जैसा कि आप जानते हैं भारी जल का अणुभार साधारण जल की अपेक्षा अधिक होता है। आप जानते हैं साधारण जल का अणुभार 18, परंतु भारी जल का अणुभार 20 होता है। इसलिए अधिक अणुभार के कारण भारी जल के रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग कुछ धीमा अर्थात मंद होता है। अधिक अणुभार के कारण रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग मंद होने का यह प्रभाव समस्थानिक प्रभाव कहलाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, समस्थानिक प्रभाव या आइसोटोपिक इफेक्ट। अभी आप पढ़ रहे हैं रासायनिक गुण किसके, डी टू ओ अर्थात भारी जल के। इसमें सबसे पहले मैंने आपको समझाया है कि डी टू ओ अर्थात भारी जल के रासायनिक गुण सामान्यतः साधारण जल के समान ही होते हैं, परंतु भारी जल का अणुभार अधिक होने के कारण इसके रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग साधारण जल की अपेक्षा मंद होता है। अधिक अणुभार के कारण रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग कम होने का यह प्रभाव समस्थानिक प्रभाव कहलाता है। तो सबसे पहला गुण है वैद्युत अपघटन। वैद्युत अपघटन भा, भारी जल में थोड़ी मात्रा में फास्फोरस पेंटाऑक्साइड P2O5 या सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 मिलाकर निकिल इलेक्ट्रोडों के मध्य वैद्युत अपघटन करने पर कैथोड पर ड्यूटीरियम और एनोड पर ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। इस तरीके से ये कैथोड है और ये एनोड। बैलेंस कर सकते हैं, इसको दो से गुणा कर दें तो इस तरीके से जब भारी जल में अल्प मात्रा में फास्फोरस पेंटाऑक्साइड या सोडियम कार्बोनेट मिलाकर निकिल इलेक्ट्रोडों के मध्य वैद्युत अपघटन करते हैं तो कैथोड पर ड्यूटीरियम गैस और एथो, एनोड पर ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। नेक्स्ट है नंबर दो, सक्रिय धातुओं से क्रिया। सक्रिय धातु जैसे सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम आदि से क्रिया। इसमें भारी जल सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम आदि सक्रिय धातुओं से क्रिया कर ड्यूटीरियम गैस और धातु ड्यूटीरोक्साइड बनाता है। जैसे आप देखेंगे D two O plus N A, तो रिएक्शन होती है D two plus N A O D. आप बैलेंस कर लेंगे इनको इस तरीके से, ड्यूटेरियम गैस मुक्त होती है और ये है सोडियम ड्यूटीरोक्साइड। इसी तरीके से आप कैल पोटेशियम धातु के साथ रिएक्शन दिखा सकते हैं, D two plus two K O D potassium deuteroxide. Calcium धातु से भी इसी तरीके से रिएक्शन होती है, D two O plus C A, reaction होगी सी ए ओ डी, पहले ड्यूटीरियम लिखना ज़्यादा अच्छा रहेगा, प्लस सी ए ओ डी का होल ट्वाइस, इस तरीके से। नेक्स्ट नंबर है धातु नाइट्रेटों से क्रिया, नाइट्राइडों से, धातु नाइट्राइड्स से क्रिया। भारी जल धातु नाइट्राइडों से क्रिया कर ड्यूटीरो अमोनिया बनाता है। जैसे धातु नाइट्राइडों में magnesium nitride M G three N two जब डी टू ओ से रिएक्शन करती है तो बनाता है एम जी ओ डी का whole twice plus N D three. इधर मैग्नीशियम तीन है, तीन की गुणा कर दीजिए, वो दो है, दो की गुणा कर दीजिए, बैलेंस कर दीजिए, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, बारह हो गया तो छः दूनी बारह, इस तरीके से मैग्नीशियम ड्यूटीरोक्साइड और ड्यूटीरो अमोनिया। इसी तरीके से एल्यूमिनियम नाइट्राइड है ए एल एन, इसकी जब भारी जल से रिएक्शन की जाती है तो ड्यूटीरो अमोनिया प्राप्त होती है, ए एल ओ डी का whole thrice plus N D three.
तीन और तीन छः है तो तीन की गुणा कर दीजिए। ये मैग्नीशियम नाइट्राइड है, ये एल्यूमिनियम नाइट्राइड है। जब ये रिएक्शन करते हैं तो इन धातुओं के ड्यूटीरोक्साइड और ड्यूटीरो अमोनिया, ये है ड्यूटीरो अमोनिया प्राप्त होती है। नेक्स्ट है धातु फॉस्फाइडों से क्रिया, धातु फॉस्फाइड से क्रिया। ध्यान करें, भारी जल धातु फास्फाइडों से क्रिया कर ड्यूटीरोफॉस्फीन बनाता है। जैसे कैल्शियम फॉस्फाइड है C A three P two, इसकी रिएक्शन जब डी टू ओ से की जाती है, भारी जल से की जाती है, तो कैल्शियम ड्यूटीरोक्साइड सी ए ओ डी का होल ट्वाइस पर, इसके अलावा ड्यूटीरोफॉस्फिन पी डी थ्री, आप इनको इस तरीके से इसको दो से गुणा कर दीजिए, इसको तीन से गुणा कर दीजिए, तीन दूनी छः और दो तिया छः, तो छः दूनी बारह। ये calcium deuteroxide P S three phosphine होती है, तो ये कहलाती है ड्यूटीरो फॉस्फीन। इसी तरीके से धातु कार्बाइडों से क्रिया, धातु कार्बाइड्स से क्रिया, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, आपने सुना होगा, बहुत रिएक्शन आती है। एल्यूमिनियम कार्बाइड पर साधारण जल की क्रिया कराते हैं या कैल्शियम कार्बाइड पर जल की क्रिया कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है, तो उसी तरह की बिल्कुल सेम रिएक्शन है। आप ध्यान देंगे इस पर कि देखिए एल्यूमिनियम कार्बाइड होता है A L four C three, ये एल्यूमिनियम कार्बाइड है। जब इस पर भारी जल की रिएक्शन करेंगे तो उसी तरीके से aluminium deuteroxide A L O D का whole thrice plus C D four, C H four methane होता है तो सी डी फोर हो गया ड्यूटीरो मीथेन और एल्यूमिनियम ड्यूटीरोक्साइड। बैलेंस कर लेंगे, कार्बन तीन है इसको तीन से गुणा करिए, इधर एल्यूमिनियम चार है इधर चार से गुणा करिए, तो अब ये हो गया चार तिया बारह और तीन चौक बारह दूनी चौबीस, तो बारह से गुणा कर दीजिए, ये है एल्यूमिनियम कार्बाइड। इसी तरीके से calcium carbide C A C two, इसकी रिएक्शन जब भारी जल से कराते हैं तो भारी जल से कराने पर, साधारण जल से कराते हैं तो ध्यान रखना एसिटिलीन बनती है। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये तीनों तरह की रिएक्शन। तो भारी जल से जब कराएंगे तो बनेगी ड्यूटीरो एसिटिलीन, अर्थात सी ए ओ डी का whole twice plus C two D two, ये सी टू डी टू है ड्यूटीरो एसिटिलीन।
ये है कैल्शियम कार्बाइड। आप जानते हैं कैल्शियम कार्बाइड और एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जब साधारण जल की क्रिया कराते हैं तो मीथेन और एसिटिलीन बनती है, और अगर भारी जल से कराते हैं तो ड्यूटीरोमीथेन और ड्यूटीरो एसिटिलीन गैस प्राप्त होती है। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है अम्लीय ऑक्साइडों से क्रिया। अम्लीय ऑक्साइडों से क्रिया। ये अम्लीय ऑक्साइड जैसे CO2, SO2, SO3, P2O5, N2O5, ये अम्लीय ऑक्साइड हैं। इनको अम्लीय एनहाइड्राइड भी कह देते हैं। अम्लीय एनहाइड्राइड अम्लों के अणु से जल के मुक्त होने पर जो शेष प्राप्त होते हैं वो कहलाते हैं अम्लीय एनहाइड्राइड। जैसे इसको समझेंगे आप, भारी जल अम्लीय एनहाइड्राइडों से क्रिया करके ड्यूटीरियम युक्त अम्ल बनाते हैं। देखिए किस तरीके से, जैसे यहाँ पर भारी जल D2O है, इसकी रिएक्शन CO2 से की तो ये बनेगा D2CO3। आप जानते हैं H2CO3 carbonic acid होता है, तो ये हो जाएगा deutero carbonic acid, deutero carbonic acid. इसी तरीके से जब भारी जल की रिएक्शन SO2 से की जाती है तो ये बनाता है D2SO3। H2SO3 होता है सल्फ्यूरस एसिड, तो ये हो जाएगा ड्यूटीरो सल्फ्यूरस एसिड। अगर भारी जल की रिएक्शन सल्फर ट्राइऑक्साइड से की जाए तब बनता है D2SO4। आप जानते हैं H2SO4 sulphuric acid होता है, तो D2SO4 हो जाएगा ड्यूटीरो सल्फ्यूरिक एसिड। इसी तरीके से D2O की रिएक्शन जब पी टू ओ फाइव से की जाती है तो रिएक्शन होगी D three P O four. आप जानते हैं S three P O four orthophosphoric acid होता है, तो ये कहलाएगा deutero phosphoric acid, deutero phosphoric acid. Orthophosphoric acid S three P O four, या उसे केवल फॉस्फोरिक एसिड कह देते हैं, तो डी थ्री पी ओ फोर को कहेंगे ड्यूटीरो फॉस्फोरिक एसिड। इसको बैलेंस करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर फास्फोरस के दो हैं, तो इसको अगर हम दो से गुणा करें तो दो से गुणा करने पर यहाँ ऐसे करिए, इसको दो से गुणा करिए, दो से गुणा करेंगे पी चार हो गया, तो ये चार की गुणा करिए, चार तिया बारह, तो यहाँ बारह है तो इसको छः से गुणा कर दीजिए, तो आप देखिए छः दूनी बारह, ऑक्सीजन छः यहाँ पर और पाँच दूनी दस यहाँ पर, सोलह हो गया, तो चार चौक सोलह, बैलेंस हो गया। इसी तरीके से यदि भारी जल की रिएक्शन नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड N two O five से की जाए तो ये बनेगा डी एन ओ थ्री। आप जानते हैं एच एन ओ थ्री को नाइट्रिक एसिड कहते हैं, तो ये बनेगा deutero nitric acid, deutero nitric acid. Balance कर दीजिए, नाइट्रोजन दो है तो इसको दो से गुणा कर दीजिए, जब दो से गुणा करेंगे तो आप देखिए ऑक्सीजन पाँच और एक छः है, तो दो तिया छः, इस तरीके से ये हो गया इसकी महत्वपूर्ण रासायनिक अभिक्रियाएं। सातवां है विनिमय अभिक्रियाएं, विनिमय अभिक्रियाएं अर्थात एक्सचेंज रिएक्शंस। एक्सचेंज रिएक्शंस जिस तरीके से आपने ड्यूटीरियम के रासायनिक अभिक्रियाओं में पढ़ा है, यदि भारी जल की क्रिया उच्च ताप पर साधारण हाइड्रोजन युक्त यौगिकों से की जाती है तो वह उनमें से विस्थापन योग्य हाइड्रोजन परमाणुओं को या आयनिक हाइड्रोजन परमाणुओं को या उन्हें चंचल हाइड्रोजन परमाणु, लीबियल हाइड्रोजन परमाणु कहते हैं, उनको विस्थापित कर देती है। इसीलिए ये रासायनिक अभिक्रिया कहलाती हैं एक्सचेंज रिएक्शंस या विनिमय अभिक्रियाएं। जैसे उदाहरण के लिए ये है एन एच फोर सी एल, इसकी रिएक्शन डी टू ओ से कराई जाए। ध्यान रखना ये रिएक्शन हमेशा उच्च ताप पर होती है, तो इसमें चारों Hydrogen परमाणु इसके रिमूव हो जाते हैं और बनता है N D four C L. ये अमोनियम क्लोराइड है N H four C L, और जब इसकी भारी जल से रिएक्शन की जाती है तो ड्यूटीरो अमोनियम क्लोराइड नाम है, होता है इसका deutero ammonium chloride plus H O D. सबसे पहले आप बैलेंस करिए इसको। Hydrogen, साधारण Hydrogen के चार हैं तो चारों के चार रिमूव हो गए, तो यहाँ पर चार की गुणा कर दीजिए। अब यहाँ चार डी और चार डी आठ हो गए, तो फोर डी टू ओ से रिएक्शन कर दीजिए। ये है सेमी हैवी वाटर, अर्थात इसको हम साधारण जल में देखते हैं एच टू ओ, साधारण Hydrogen के दो परमाणु और एक ऑक्सीजन का, लेकिन भारी जल में ड्यूटीरियम के दो परमाणु और एक ऑक्सीजन का, ये कहलाता है अर्ध भारी जल, अर्थात सेमी हैवी वाटर। इसी तरीके से जैसे एसिटिक एसिड है C H three C double O H, इसकी क्रिया डी टू ओ से कराएं तो सेम कंडीशन में केवल ये Hydrogen का परमाणु रिमूव होता है, अर्थात C H three C O O D plus H O D. ये एसिटिक एसिड है, ये ड्यूटीरो एसिटिक एसिड है। इसी तरीके से C two H five O H, ये इथाइल अल्कोहल है, इसकी रिएक्शन इसी तरीके से जब हम उच्च ताप पर भारी जल से कराते हैं तो ये बनता है C two H five O D, अर्थात ये एथेनॉल या इथाइल अल्कोहल, तो ये ड्यूटीरो एथेनॉल और एच ओ डी। इसी तरीके से जैसे C six H five O H है, इसकी रिएक्शन डी टू ओ से कराते हैं उच्च ताप पर, तो ये बनाता है C six H five O D. Phenol है, ये ड्यूटीरोफिनॉल बनेगा और अर्ध भारी जल सेमी हैवी वाटर। ये थी एक्सचेंज अभिक्रियाएं। अब आप पढ़ेंगे यूजेस ऑफ डी टू ओ, अर्थात भारी जल के उपयोग। मुख्यतः तीन उपयोग हैं भारी जल के। नंबर एक, यह न्यूक्लियर रिएक्टरों में न्यूट्रॉन की गति मंद करने के लिए, इसलिए इसको न्यूट्रॉन मंदक कहते हैं, मॉडरेटर कहते हैं। न्यूट्रॉन की गति मंद करने के काम आता है, अर्थात न्यूट्रॉन मॉडरेटर के रूप में यूज किया जाता है। दूसरा पॉइंट, यह ड्यूटीरियम के अनेक यौगिक बनाने में या संश्लेषण में काम आता है। जैसे अनेक यौगिकों में आप deutero carbonic carbonic acid, deutero sulphurous acid, deutero sulphuric acid, deutero phosphoric acid, deutero nitric acid, deutero acetic acid, deuterophenol, deutero ethanol आदि बहुत सारे यौगिक बनाने में काम आती है। और तीसरा और महत्वपूर्ण है कि भारी जल अनेक रासायनिक अभिक्रियाओं और जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की मैकेनिज्म जानने के लिए या मैकेनिज्म यानी क्रियाविधि जानने के लिए ट्रेसर के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ये थे मुख्य उपयोग भारी जल के।